Hello Dosto, welcome back to the channel. उम्मीद करता हूं काफी ज्यादा अच्छे होंगे। आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं all new Mahindra XUV 300 जो कि जल्दी मार्केट के अंदर लॉन्च होने वाली है इन फर्स्ट हाफ ऑफ 2024। अब क्या है, mahindra XUV 300 जो है वो डायरेक्ट कॉम्पीट करती है with Tata Nexon, Venue and Kia Sonet and Maruti Brezza. अब इनको अगर आप देखेंगे तो mahindra XUV 300 की सेल्स काफ़ी ज़्यादा डिप हो चुकी हैं क्योंकि बाकी अदर कार्स काफ़ी ज़्यादा अपडेटेड हैं। इसीलिए mahindra XUV 300 को जल्दी ही लॉन्च करने वाला है with more techie features and साथ ही मोर अट्रैक्टिव Looks के साथ में। अब mahindra XUV 300 ना काफ़ी बार टेस्ट होती हुई देखी गई है, बट हमेशा ना कैमोफ्लेज के अंदर थी और उतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं सामने पता चल पा रही थी और काफ़ी बार क्लियर इमेजेस भी नहीं थी। बट आज पहली बार mahindra XUV 300 की काफ़ी ज़्यादा क्लियर पिक्चर्स आ गई हैं, जिसके अंदर इसका हेडलैम्प का पूरा लुक देखा जा सकता है। साथ ही एक डिजिटल रेंडर भी सामने आया है mahindra XUV 300 का, जिसके अंदर इसका Looks पूरी तरीके से दिखाया गया है कि कैसे mahindra XUV 300 रहने वाली है। और ये डिजिटल रेंडर बेस्ड है रिसेंटली आई हुई spied इमेजेस के ऊपर। सो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर डीपली बात करेंगे कि क्या कुछ चेंजेस हमें देखने के लिए मिल सकते हैं और क्या-क्या चेंजेस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं with the new mahindra XUV 300। सो दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको ना इमेजेस दिखा रहा हूँ और अगर आप यहाँ पर देखेंगे ना तो इन इमेजेस के अंदर कार का जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा बोल्ड और साथ ही साथ ना स्लीकर लुक भी यहाँ पर आ रहा है। साथ ही अगर आप देखेंगे तो इसका फ्रंट डिज़ाइन जो है वो पूरी तरीके से रीडिज़ाइन कर दिया गया है और यहाँ पर ना काफ़ी सारे जो इंस्पिरेशन है ना वो आए हैं, अ, महिंद्रा की BE05 electric जो कार्स आगे आने वाली है ना, वहाँ से इंस्पिरेशंस लेकर इसको डिज़ाइन किया गया है। साथ ही अगर आप इन इमेजेस के अंदर देखेंगे तो इसका जो हेडलैम्प क्लस्टर है ना वो पूरी तरीके से देखा जा सकता है। अब इन इमेजेस का क्रेडिट जाता है बनी, अ, पूनिया जी को, जिन्होंने इन इमेजेस को कैप्चर किया और हम सभी के साथ शेयर किया। साथ ही अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो इसका हेडलैम्प क्लस्टर पूरी तरीके से नज़र आ रहा है। सी शेप्ड एलईडी डीआरएल्स यहाँ पर नज़र आ जाते हैं और बिल्कुल नया ये सेटअप है। साथ ही उसके नीचे हमें प्रोजेक्टर्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं। साथ ही अगर आप यहाँ पर नोटिस करेंगे तो बीच में पूरी तरीके से जो ग्रिल है वो यहाँ पर दी गई है, जो कि क्लोज टाइप में है एंड यहाँ पर नया बम्पर मिल जाता है। साथ ही अगर आप यहाँ पर नोटिस करेंगे तो Looks काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुके हैं as compare to the current model. और अब मैं आपको ना इस इमेज का सीधा डिजिटल रेंडर शोकेस कर देता हूँ कि कैसी ये दिख सकती है और यहाँ पर आप पूरी तरीके से वो Looks देख सकते हैं। रेड कलर के अंदर दिखाया गया है और यहाँ पर आप इसकी फ्रंट ग्रिल क्लोज देख सकते हैं। महिंद्रा का नया लोगो है।
साथ ही यहाँ पर जो स्किड प्लेट है वो भी देखी जा सकती है। सो, आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं कि अगर सेम यही Looks यहाँ पर होने वाली हैं तो आपको इसके Looks कैसे लग रही हैं, क्योंकि हेडलैम्प क्लस्टर तो बिल्कुल एग्जैक्टली यही सेम मिलने वाला है जो कि हमें यहाँ पर भी नज़र आ जाता है। साथ ही अगर आप, आप इसकी साइड लुक देखेंगे तो वहाँ पर ना ज़्यादा कुछ खास चेंजेस हमें देखने के लिए नहीं मिलने वाले हैं और वो कुछ मोस्टली ना सेम टाइप ही रहेगी, सिर्फ माइनर रीट्विक जो है ना सिर्फ वही यहाँ पर किए जाने हैं और कोई अदर चेंजेस नहीं मिलेंगे। बट अगर आप रियर लुक देखेंगे तो रियर लुक के अंदर जो मेन चेंज आएगा ना वो आएगा कि अब हमें connected LED tail light setup यहाँ पर मिल जाएगा, रीडिज़ाइन बूट, अ, जो है ना वो यहाँ पर मिलेगा। साथ ही जो इसका पूरी प्रोफाइल है उसको चेंज कर दिया जाएगा एंड जो नंबर प्लेट की हाउसिंग है ना वो हम हमें बम्पर पर देखने के लिए मिल सकती है। साथ ही अगर हम और अदर चेंजेस की बात करें तो नया जो अलॉय व्हील्स है वो हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा with the all new Mahindra XUV 300, जो कि डायमंड कट होंगे और थोड़ा सा बिगर साइज में हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल सकते हैं। दोस्तों एक चीज़ मैं यहाँ पर और हाईलाइट करना चाहता हूँ कि mahindra XUV 300 के साथ में हमें ADAS Features भी देखने के लिए मिल सकते हैं, क्योंकि जितनी बार भी हमें इसके स्पाई शॉट्स देखने के लिए मिले हैं वहाँ पर हमें इसकी रूफ के ऊपर एक ADAS मॉड्यूल भी देखने के लिए मिला है। अब अगर यहाँ पर ADAS मॉड्यूल मौजूद है जो कि देखने के लिए मिल गया है हमें, तो वो बेसिकली हो सकता है कि यहाँ पर हमें कैमरा बेस्ड ADAS Features देखने के लिए मिल जाएं, जो कि as compare to the radar वाले से काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव प्राइस के साथ में अवेलेबल हो जाते हैं। और रिसेंटली आपने देखा होगा Hyundai Venue के साथ में लॉन्च किए गए हैं, होंडा एलिवेट के अंदर आता है, होंडा सिटी के अंदर आता है, और ये काफ़ी ज़्यादा चीपर प्राइस के अंदर मिलते हैं as compare to the radar based वाले से। तो यहाँ पर काफ़ी सारे फीचर्स आ जाएंगे, तो यहाँ पर हमें ADAS Features भी देखने के लिए मिल सकते हैं। सो जो लोग ADAS एक्सपेक्ट कर रहे थे तो वो यहाँ पर आ सकता है with the all new Mahindra XUV 300। So दोस्तों ये था all new Mahindra XUV 300 के spied इमेजेस, और आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं कि जो इसका डिजिटल रेंडर मैंने आपको रेड कलर के अंदर दिखाया है वो आपको कैसा लगा, और mahindra XUV 300 के Looks आपको कैसे लगे, और एग्जैक्टली डिजिटल रेंडर वाले इमेज होंगे तो आपको इसका फ्रंट लुक कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।